Hello friends, welcome to my channel Wisdom Knowledge. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ प्रो सेक्शन से chapter three The Home Coming के कुछ क्वेश्चन आंसर। तो ये जो लेसन है ये रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने लिखा हुआ है। तो चलिए हम इसके क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, what type of boy Phatik was. Phatik किस तरह का लड़का था? Write few lines in his reference. उसके संदर्भ में कुछ पंक्तियाँ लिखें। तो चलिए हम इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है Phatik a boy of fourteen years. Phatik चौदह वर्षीय बालक था। Was the son of Vishambhar sister, जो कि विशंभर की बहन का लड़का था। He was mischievous, वह बहुत ही शरारती, क्वारलसम झगड़ालू, डिसोबिएंट अनाज्ञाकारी, लेजी आलसी एंड वाइल्ड और जंगली था। चलो इसका आंसर एक बार हम लोग फिर देख लेते हैं। Phatik a boy of fourteen years, Phatik चौदह वर्षीय बालक था। Was the son of Vishambhar sister, जो फटीक था वो विशंभर की बहन का लड़का था। He was mischievous, quarrelsome, disobedient, lazy and wild. वह बहुत शरारती था, झगड़ालू था, अनाज्ञाकारी था, आलसी था और जंगली था। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा सेकंड क्वेश्चन है, what mischief Phatik and his friend decided to do. इसमें कहा जा रहा है कि वो कौन सी शरारत है जो फटीक और उसके दोस्तों ने करने के लिए सोचा, मतलब कि वह कौन सी शरारत है जिसको करने के लिए फटीक और उसके दोस्तों ने विचार बनाया। तो हम इसका आंसर लिख सकते हैं, Phatik and his friends decide to roll away the log which was lying at the bank of the river और irritate the owner of the log. तो इसमें कहा जा रहा है कि Phatik and and his friend decided to roll away, जो फटीक थे और उनके जो फ्रेंड थे उन्होंने यह निश्चय किया कि वो उस लट्ठे को, मतलब कि यहाँ पे कहा गया the log which was lying at the bank of river, जो नदी के किनारे एक लट्ठा पड़ा हुआ था उसे वो लोग रोल मतलब कि लुढ़काएँगे, जिससे कि वो जो उस लट्ठे का मालिक था उसे गुस्सा आएगी, उसे इरिटेट करने के लिए उन लोगों ने ये प्लान बनाया। सो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। How did Makhan spoil the fun. वो जो फटीक का भाई मक्खन था उसने उनके मज़े को अर्थात उनके आनंद को कैसे बर्बाद कर दिया, स्पॉइल कर दिया। तो इसका आंसर हो जाएगा when Phatik and his friends were about to roll away the log, जब फटीक और उसके फ्रेंड्स जो जो लट्ठा था उसे लुढ़काने जा रहे थे, तब Makhan come and sat on it, तो जो मक्खन था वो आया और उस लट्ठे पर बैठ गया। Thus he spoil the fun, ऐसे ही उसने उनके मज़े को किरकिरा कर दिया। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who arrived at Phatik's house.
मतलब कि फटीक के घर कौन पहुँचा? तो इसका आंसर देख लेते हैं। Vishambhar the brother of Phatik's mother, Vishambhar जो कि फटीक की माँ का भाई था, अराइव्ड एट हिज हाउस, वो उनके घर पे पहुँचे। जो फटीक के माँ का जो भाई थे विशंभर, वो फटीक के घर पे पहुँचे। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what were the difference explained by the mother between Phatik and Makhan. तो इस क्वेश्चन की हम हिंदी समझ लेते हैं कि जो फटीक की मदर थी उन्होंने फटीक और मक्खन के बीच में क्या अंतर बताया या क्या अंतर स्पष्ट किया। तो हम इसका आंसर लिख सकते हैं, according to the mother Phatik was disobedient. तो उनकी फटीक की मम्मी के अनुसार, उनकी माता के अनुसार जो फटीक था वो बहुत ही अनाज्ञाकारी था, जो कि किसी की भी बात नहीं मानता था। और लेज़ी एंड वाइल्ड, वो बहुत ही आलसी था और बहुत जंगली था। While Makhan was a good as gold, वहीं पर जो मक्खन था वह सोने की तरह अच्छा था। एज क्वाइट एज लैम्ब, वो मेमने की तरह शांत था। And very fond of reading, और पढ़ने का बहुत ही शौकीन था। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा।